हेलो फ्रेंड, वेलकम है आपका एक बार फिर से Modern Villagelife में। तो सुबह सुबह एक Healthy breakfast के साथ में, जो काफ़ी healthy, tasty, आसानी से बन जाने वाला, जल्दी से बन जाने वाला है। और इसकी स्टफिंग देख करके आप ज़रूर चौंक जाएंगे कि ये क्या है। काफ़ी अच्छी तरह से स्टफिंग की हुई है, चारों तरफ अच्छी तरह से लगी हुई है अंदर में। लेकिन इसे जानकर आप बहुत ही खुश हो जाएंगे। तो चलिए आपको बताते हैं। ये है तीसी, अलसी या flaxseed, जिसे काफ़ी healthy माना जाता है। तो ये 300 ग्राम है। गांव में ये आसानी से मिल जाता है। इनफैक्ट गांव में इसकी पैदावार भी होती है। तो एक पैन जो पहले से गर्म है डाल दिया है उसमें, और इसे मीडियम फ्लेम में लगातार चलाते हुए भूनना है। तब तक भूनना है जब तक कि दाने अच्छी तरह से चटकने ना लगे और एक सौंधी सी खुशबू आनी चाहिए। Flaxseed में काफ़ी सारे फ़ायदे हैं। इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड है, फाइबर, विटामिन्स, मिनरल्स काफ़ी सारे हैं, जो हमारे हार्ट के लिए, बीपी को डाउन करने के लिए, कोलेस्ट्रॉल लेवल को डाउन करने के लिए और शुगर लेवल को मेंटेन करने के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। फाइबर है तो वो हमारे पेट के लिए भी फ़ायदेमंद है, साथ में वेट लॉस भी होता है, ब्रेन के लिए भी फ़ायदेमंद है। आपको आगे और भी इसकी recipe हम बताते रहेंगे और इसके जो बेनिफिट्स हैं, साथ में किस तरह से इसे खाना चाहिए, किस तरह से नहीं खाना चाहिए, वो भी बताएंगे। भुन जाने के बाद हमने एक दूसरे प्लेट में ट्रांसफ़र कर लिया है और हाफ टी स्पून हमने सौंफ डाला था, पीस लिया है, बिल्कुल बारीक पीसना है। आप कितना भी पीसें ये बिल्कुल फाइन पाउडर नहीं होता, क्योंकि इसमें काफ़ी सारे फाइबर है। तो पीस जाने के बाद हमने गुड़ डाला है। गुड़ जो है वो ड्राई फॉर्म में है, आपके पास डले वाले हैं तो उसे काट लीजिए बारीक बारीक और काट करके मिला दीजिए। आप अपने स्वाद के अनुसार गुड़ डालें। डालने के बाद अच्छी तरह से मिला लें। जो डले वाले गुड़ है उसे काट करके डाल करके मिक्स करें और ढक करके रख दें तो वो काफ़ी मॉइस्ट हो जाएगा। लेकिन ये जो गुड़ है ड्राई है तो इसे मॉइस्ट करने के लिए दूध का इस्तेमाल किया है और इस तरह से मिलाना है। फिर हाथों से मिला लेते हैं और इस तरह से इसका टेक्सचर रखना है ताकि अच्छी तरह से स्टफिंग हो सके। एक जो रोटी बनाते हैं, एक रोटी के जितना हमने आटा लिया है और इसे बेल लेते हैं। थोड़ा छोटा बेला है और इसके अंदर स्टफिंग कर देते हैं flaxseed की और बंद कर देना है। बाकी प्रोसेस सेम है जिस तरह से हम आलू के पराठे या कोई और पराठे स्टफ़ करके बनाते हैं।
चलिए स्टफ़ कर लिया है और अब फिर इसे बेल करके बढ़ा लेते हैं और एक गरम तवा के ऊपर डाल देते हैं। जब तक ये सिक रहा है, दूसरी लोई हम तैयार कर लेते हैं। तो इसे उलटते पलटते बिल्कुल अच्छी तरह से ब्राउन पराठा के जैसा सेक लेना है। घी या ऑयल आपको जो पसंद है आप डाल करके सेक सकते हैं, तैयार कर सकते हैं। तो चलिए डाल देते हैं घी। घी में इसकी जो स्वाद है काफ़ी अच्छा आता है। चलिए पूरी तरह से तैयार है, निकाल लेते हैं। तो इसी तरह से करके बाकी जो है पराठे आप तैयार कर लें। तो सारे पराठे तैयार हो चुके हैं और अब सर्व करते हैं। तो हमने इसे दही के साथ सर्व किया है। दही को, दही में थोड़ा सा गुड़ डाल दिया है। आपको चीनी या डालना है, डाल सकते हैं या फिर नहीं डालना है तो भी अच्छा लगता है क्योंकि इसके अंदर मीठा ऑलरेडी है। और खोल करके आपको दिखाते हैं किस तरह से ये अच्छी तरह से स्टफ़ की हुई है। और बहुत ही स्वादिष्ट गर्मा गर्म ही इसे खाने से और भी अच्छा लगता है। तो एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, काफ़ी हेल्थ बेनिफिट है और आगे भी इसकी दूसरी recipe या फिर इसके बेनिफिट्स बताते रहेंगे। अगर recipe पसंद आती है, लाइक सब्सक्राइब कीजिए, एंजॉय कीजिए।